दोस्तों, आज से हम शुरू कर रहे हैं सुरेंद्र मोहन पाठक का एक बहुत ही नायाब उपन्यास, जिसका नाम है नकाब। ये सुनील सीरीज़ का नॉवल है और आज के वीडियो में आप सुनेंगे इसका पहला भाग। तो आइए बिना देर किए कहानी शुरू करते हैं। नकाब भाग एक। सुनील यूथ क्लब पहुंचा। उसने रिसेप्शन पर बैठी लड़की से सवाल किया, रमाकांत कहाँ है? युवती ने खामोशी से ऑफिस के बंद दरवाजे की तरफ इशारा कर दिया। अकेला है? उसने इनकार में सिर हिलाया। जानती हो साथ में कौन है? फिर से इनकार में सिर हिला। कितने जने हैं? युवती ने एक उंगली उठा दी। कोई खास आदमी है? तुम्हें कोई हिदायत दी गई है कि उनको डिस्टर्ब ना किया जाए? उसने फिर से इनकार में सिर हिलाया। तुम्हारे मुंह में कुछ है जो ना उगला जा रहा है ना निगला जा रहा है, या फिर मौन व्रत धारण करके रखा है? ओह सॉरी सर। यानी मेरे दोनों ही अंदाजे गलत हैं। मैं तुम्हारा नाम भूल गया। क्या नाम था तुम्हारा? जी सोनल सिक्का सर। मैंने तुमको हमेशा चिड़िया की तरह चहचहाते देखा है सोनल, तो आज क्या हुआ? तुम परेशान हो, हलकान हो, बहुत ही संजीदा हो, चेहरे पर फटकार बरस रही है। कारण बोलो। लड़की ने जवाब देने की कोशिश की तो उसका गला रोंध गया। आंखों में आंसू भर आए और वो नीचे की तरफ देखने लगी। सुनील ने कुछ देर अपलक उसे देखा, फिर रिसेप्शन से हटकर बंद दरवाजे पर पहुंचा। उसने दरवाजे पर दस्तक दी और फिर उसे ठेलकर अंदर दाखिल हो गया। अंदर चार मीनार के कश लगाता हुआ रमाकांत अपनी एग्जीक्यूटिव चेयर पर बैठा था। उसके सामने एक दूसरी चेयर पर एक सूट बूट वाला क्लीन शेव्ड आदमी बैठा था, जो उम्र में पैंतालीस और पचास के बीच में कहीं जान पड़ता था। उसके सिर के बाल घने और बेतरतीब थे, नैन नक्श काफ़ी अच्छे थे, रंग गोरा, लेकिन चांद जैसी सूरत को दाईं आंख के नीचे मटर के दाने जितने बड़े काले मस्से ने ग्रहण लगा रखा था। सुनील के लिए वो आदमी एकदम अपरिचित था। सुनील पर नज़र पड़ते ही रमाकांत के चेहरे पर रौनक आ गई। वो कुर्सी पर सीधा होकर बैठ गया और बोला, आ भाई काका बल्ली जी आया नू, रख तशरीफ। फिर रमाकांत ने मेहमान से कहा, हाँ तो मालको, मेरे मित्र प्यारे दा पर्चा मेरे से प्राप्त करो और अपना पर्चा इसे खुद दो। ये सुनील है, सुनील चक्रवर्ती, वड्डा जर्नलिस्ट है, ब्लास्ट का चीफ रिपोर्टर। मेहमान ने कहा, हेलो मिस्टर सुनील, मैं आपका नाम जानता हूँ, आपसे मिलकर खुशी हुई। सुनील ने बड़े ही आराम से कहा, मुझे भी होगी जब मुझे आपका परिचय प्राप्त होगा। पहले वो आदमी हड़बड़ाया, फिर ज़ोर से हंसा और फिर बोला, जी मुझे संजीव सहगल कहते हैं। आपसे मिलकर खुशी हुई सहगल साहब। फिर सुनील ने अपना लकी स्ट्राइक का पैकेट निकालकर उसे इस तरह से झटका मारा कि एक सिगरेट उछलकर बाहर आ गया। उसने पैकेट सहगल की ओर बढ़ाते हुए कहा, सिगरेट लीजिए। नो थैंक्स, मैं स्मोक नहीं करता। आई सी।
सुनील ने वही सिगरेट अपने होठों से लगाया और लाइटर से सुलगा लिया। रमाकांत ने बताया, सहगल साहब क्लब के पुराने मेंबर हैं। तू सोच रहा होगा कि फिर तेरी इनसे कभी मुलाकात क्यों नहीं हुई? असल में ये अपने बिज़नेस के सिलसिले में सूरत शिफ्ट कर गए थे। तीन साल बाद लौटे हैं, लिवर की एक समस्या के साथ। इसी कारण ड्रिंक्स की पाबंदी है और आगे जिसकी वजह से यहाँ आने से ये कतराते रहे, जैसे यहाँ कोई बोतल ज़बरदस्ती इनके मुँह से लगा देगा। बहरहाल इनकी एक प्रॉब्लम है जिसका ज़िक्र ये करने ही वाले थे कि तू आ गया। अब तू भी सुन ले कि ये क्या कहते हैं। जी बताइए, क्या प्रॉब्लम है आपकी? सुनील ने कहा। जवाब में संजीव सहगल ने जेब से एक जेवरों जैसा डिब्बा निकालकर मेज़ पर रख दिया। ये लाल रंग का डिब्बा था, लंबा और संकरा। सुनील ने देखा कि डिब्बे में सात खाने बने हुए थे, जिनमें से छह में रत्न जड़ी हुई अंगूठियाँ मौजूद थीं और एक दूसरा खाना खाली था। उस आदमी ने कहा, ये सात खाने आप यूँ समझिए कि सोमवार से इतवार तक के सात दिन हैं और इनमें जो अंगूठियाँ हैं, उनमें जो नग जड़े हैं, वो इस ऑर्डर में हैं, मोती, मूँगा, पन्ना, पुखराज, हीरा, नीलम और मानक। डिब्बे का दूसरा खाना खाली है क्योंकि इस खाने की मूँगा जड़ी अंगूठी को मैं अपने बाएँ हाथ की सबसे पहली उंगली में, जिसे इंग्लिश में लिटिल फिंगर कहते हैं, उसमें पहने हुए हूँ। जो कल बीत गया उस दिन मैं दाएँ हाथ की तर्जनी उंगली में मोती पहने हुए था और आने वाले कल को, यानी कि बुधवार को, बाएँ हाथ की दूसरी उंगली में, यानी कि रिंग फिंगर में पन्ना पहनूँगा। सुनील ने बड़ी ही हैरानी से कहा, मतलब क्या हुआ इस सारी ड्रिल का? असल में मिस्टर सुनील, मैं एक बहुत बड़े महात्मा जी के कहने पर यह सब कर रहा हूँ। सात दिन, सात खाने और सात अंगूठियाँ। पहले दिन बाएँ हाथ की कनकी उंगली में मोती, दूसरे दिन बाएँ हाथ की दूसरी उंगली में मूँगा, तीसरे दिन बाएँ हाथ की बीच की उंगली में पन्ना, चौथे दिन बाएँ हाथ की पहली उंगली यानी इंडेक्स फिंगर में पुखराज, पाँचवें दिन दाएँ हाथ की पहली कनकी उंगली में हीरा, छठे दिन दाएँ हाथ की दूसरी उंगली में यानी रिंग फिंगर में नीलम और सातवें दिन दाएँ हाथ के बीच की उंगली में मानक। यही साइकिल आठवें दिन से फिर से दोहराई जानी है, यानी कि आठवें दिन दाएँ हाथ की तर्जनी उंगली में मोती, नौवें दिन मंगलवार जो कि आज है, बाएँ हाथ की कनकी उंगली में मूँगा, and so on and so on. आप समझे मेरी बात? ये सिलसिला कब तक चलने वाला है? जी उनचास दिन तक, तब तक जब तक कि मैं हर दिन हर उंगली पर हर नग पहन चुका होऊँगा। और इससे हासिल क्या होगा? इससे ये होगा कि मेरा ऐसा काया पलट होगा कि देखने और सुनने वाले भौचक्के रह जाएँगे। क्या देखेंगे वो और क्या सुनेंगे?
मेरा लीवर पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। मेरी आंख के नीचे का ये मस्सा गायब हो जाएगा, जैसे कभी था ही नहीं। सुनील के चेहरे पर गहरे अविश्वास के भाव उभर आए। वो आदमी अभी भी बोल रहा था, इस मस्से के बारे में तो डॉक्टरों का कहना है कि इसकी जड़ इतनी गहरी और इतनी फैली हुई है कि अगर इसे काट कर हटाया जाएगा तो ये फिर से उगाएगा और कोई बड़ी बात नहीं कि दोबारा उगने पर यह आकार में पहले से भी बड़ा हो जाए। यानी अभी मटर जितना है फिर बेर जितना हो जाएगा, सुनील ने पूछा। हाँ, हो सकता है। हो सकने को तो ये भी हो सकता है मिस्टर सहगल कि आपके इस अजीबो-गरीब अनुष्ठान से मस्सा तो सलामत रहे और आप खुद गायब हो जाएं। आप मेरे विश्वास की, मेरी आस्था की खिल्ली उड़ा रहे हैं। जी नहीं, लेकिन मैं इन फालतू जादू टोनों में विश्वास नहीं करता। ये जादू टोना नहीं है मिस्टर सुनील, ये धार्मिक काम है जिसका परिणाम अवश्य मिलेगा। हाँ ठीक है, सपने देखने का आपको पूरा हक है, उससे आपको कोई नहीं रोक सकता। वो आदमी चैलेंज भरे स्वर में बोला, पचासवें दिन देखना, अपनी आंखों से देखना कि ये ख्वाब है या हकीकत है। कितनी फीस दी आपने इस सारे टंटे के लिए महात्मा जी को? वो फीस चार्ज ही नहीं करते। दक्षिणा तो स्वीकार करते होंगे, वो कितनी दी? पचास हजार। और ये अंगूठियां भी किसी खास जगह से, खास ज्वेलर से मुहैया की होंगी जहां पर महात्मा जी की कमीशन बंधी होगी। देखिए, अब आप मेरा ही नहीं मेरे गुरुजी का भी अपमान कर रहे हैं। अच्छा ये बताइए, ये अंगूठियां तो सात हैं, लेकिन रत्न तो नौ होते हैं। जी हाँ, होते हैं, लेकिन गोमेद और लहसुनिया का मेरे इस अनुष्ठान में कोई काम नहीं है, क्योंकि मेरे ऊपर राहु और केतु की दशा ठीक है। मेरे अनुष्ठान में सात ग्रहों का दखल है और वो सात ग्रह उन सात रत्नों के प्रतिनिधि हैं जिनके मैंने अभी नाम लिए। अच्छा ठीक है, लेकिन अब समस्या क्या है? क्या आपको ये लग रहा है कि कल बुधवार नहीं आएगा, सीधे गुरुवार आ जाएगा और आपका अनुष्ठान खंडित हो जाएगा? मिस्टर सुनील! अच्छा अच्छा ठीक है, प्रॉब्लम तो बताइए। जी दरअसल मेरी एक अंगूठी चोरी हो गई है। चोरी हो गई है? सारी तो हैं इसमें, छह तो इस डिब्बे के छह खानों में रखी हैं और सातवीं आपने पहनी हुई है। दरअसल पांचवीं जो हीरे की अंगूठी है वो नकली है, ये अंगूठी मेरी नहीं है। किसी ने असली अंगूठी को चुरा कर उसकी जगह पर मिलती जुलती अंगूठी रख दी है। क्या वो हीरा कीमती था? हीरा तो सर कीमती ही होता है। इतना कीमती था कि आप उसकी भरपाई करना अफोर्ड नहीं कर सकते? नहीं, इतना कीमती तो नहीं था। तो फिर क्या परेशानी है, दूसरी बनवा लीजिए। दरअसल मिस्टर सुनील, मुझे उम्मीद नहीं है कि किसी ने हीरे की कीमत की वजह से अंगूठी चोरी की है। अगर ऐसा होता तो उसने एक ही अंगूठी से सब्र नहीं किया होता, ये सारी की सारी अंगूठियां चुरा ली होती, खास तौर से तब जबकि ये पुखराज और ये नीलम तो हीरे से भी ज़्यादा कीमती हैं। तो फिर चोरी की और क्या वजह होगी? सुनील ने पूछा।
जो वजह मेरी समझ में आती है और जिसके कारण मैं चिंता में हूँ, वो ये है कि चोरी गई अंगूठी के ज़रिए कोई मुझे किसी क्राइम में फंसाना चाहता है। अब आप ये देखिए कि अगर मेरी अंगूठी किसी मौकाए वारदात पर पाई जाती है तो इल्ज़ाम मेरे ऊपर लगेगा कि नहीं लगेगा? चोरी की गई अंगूठी के ऊपर आपका नाम लिखा हुआ था? जी नहीं, ऐसा नहीं था और ना ही ऐसा होता है। लेकिन फिर भी उसकी शिनाख्त तो की जा सकती है कि वो मेरी अंगूठी है। अब ये भला कैसे संभव है? दुनिया में एक डिज़ाइन की न जाने कितनी अंगूठियाँ होती हैं, फिर कोई उस अंगूठी के ज़रिए आप तक कैसे पहुँच सकता है भला? सुनील ने बड़े ही उलझे स्वर में कहा, मैं समझाता हूँ मिस्टर सुनील। आप जानते हैं ना कि किसी भी आदमी की चारों उंगलियों का नाप एक सा तो होता नहीं है, और इसीलिए अलग अलग उंगलियों की अंगूठियों का नाप भी अलग अलग होता है। लेकिन मुझे हर अंगूठी को हर उंगली में पहनना है और आगे उनचास दिन पूरे होने तक ऐसे ही करना है। अब अंगूठियाँ तो सात हैं, लेकिन उंगलियाँ आठ हैं, इसलिए हर नए साइकिल में अंगूठी की पोजीशन बदलती जाएगी। अपने अनुष्ठान की शुरुआत में मैंने मोती वाली अंगूठी बाएँ हाथ की कन की उंगली में पहनी थी, जिसका घेरा सारी उंगलियों में सबसे कम है। लेकिन सोमवार जब दोबारा आएगा तो वो अंगूठी दाएँ हाथ की तर्जनी उंगली में जाएगी, लेकिन वो अंगूठी मुझे वहाँ भी फिट आएगी। ये भला कैसे? सुनील ने सवाल किया। आप खुद देख लीजिए कि कैसे। कोई भी एक अंगूठी उठाइए और उसे बारी बारी अपनी सारी उंगलियों पर पहनिए, अंगूठे पर भी पहनिए, और आप देखेंगे कि वो सब जगह फिट आएगी। वो ना किसी उंगली में ढीली होगी और ना किसी में टाइट होगी। सुनील और रमाकांत दोनों ने ये करके देखा और उस आदमी की बात को सच पाया। रमाकांत धीरे से बोला, ये तो कोई स्प्रिंग एक्शन जान पड़ता है मालको। अंगूठी को दबाओ, प्रेस करो तो डायामीटर कम हो जाता है और खींचो तो वो खिंचकर फैलकर बड़ा हो जाता है। जी बिल्कुल यही बात है, सहगल ने कहा। सोने की आम अंगूठियों में तांबे की मिलावट होती है, जिसकी वजह से 24 कैरेट गोल्ड में जो नेचुरल लचक होती है वो घटती है और उसमें मजबूती आती है। इस अंगूठी में तांबे की जगह किन्हीं दूसरी खास धातुओं का मिश्रण है, जिसके कारण इन अंगूठियों में ये खासियत पैदा हुई है, जिसको अभी मल्होत्रा साहब ने स्प्रिंग एक्शन कहा। इस वजह से इनमें से कोई भी अंगूठी मोटी पतली हर उंगली में फिट आ जाती है। ये एक बहुत ही खास नायाब कारीगरी है। इसके कारीगर सिर्फ राजनगर, मुंबई और सूरत में हैं और इसी वजह से मैंने कहा कि मेरी इन अंगूठियों से मेरी शिनाख्त की जा सकती है। इस टॉप की कारीगरी के राजनगर में तीन चार कारीगर ही हैं, जिनमें से एक ने मेरी ये अंगूठियाँ बनाई हैं। उनका नाम है कस्तूरीलाल ज्वेलर्स। अब अगर मेरी चोरी गई हीरे की अंगूठी किसी क्राइम की जगह पर पाई जाती है तो इसकी ये नायाब कारीगरी पुलिस की जानकारी में आए बिना रहेगी नहीं और ये बात भी उनकी जानकारी में आए बिना नहीं रहने वाली कि इस कारीगरी के कारीगर राजनगर में सिर्फ तीन चार ही हैं। तो जब पुलिस अंगूठी के साथ मेरे वाले कारीगर के पास पहुंचेगी तो वो अंगूठी हाथ में आते ही बोलेगा, संजीव सहगल के लिए बनाई थी, बयालीस नंबर विवेक नगर में रहते हैं। इस बार सुनील ने थोड़ा गंभीरता से कहा, समझा, लेकिन ये क्राइम के मौकाए वारदात से आपका क्या मतलब है? अरे जनाब, कहीं कोई डकैती पड़ जाती है, कोई कत्ल हो जाता है, कोई लूटपाट की वारदात हो जाती है और मेरी चोरी गई अंगूठी डकैतों द्वारा खोली गई सेफ में पड़ी पाई जाए या मरने वाले की लाश के पास पड़ी पाई जाए तो बताइए मेरा क्या होगा? तब तो आपका पुलंदा ही बंध जाएगा। हैं क्या? Your goose will be cooked, your wagon will be fixed. In other words वही होगा जिसका आपको अंदेशा है। जी हाँ, वही तो मैं भी इतनी देर से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यानी आपको ये अंदेशा है कि आपकी वो खास शिनाख्त वाली खास अंगूठी किसी क्राइम के मौकाए वारदात पर प्लांट की जा सकती है। जी हाँ। लगता है आपके दिमाग में कोई खास क्राइम है। कौन सा क्राइम है वो? कत्ल। आपको लगता है कि आपकी हीरे की अंगूठी किसी कत्ल के मौकाए वारदात से बरामद हो सकती है और कत्ल भी ऐसा जिससे आपका कोई लेना देना नहीं होगा। जी हाँ। यानी आपको बेगुनाह फंसाए जाने की कोशिश की जाएगी। जी हाँ। और इस बात का फैसला कौन करेगा कि आप वाकई बेगुनाह हैं? वो तो मैं ही करूँगा। क्यों, आप झूठ नहीं बोल सकते? देखिए, अगर मैं दोस्तों के बीच में हूँ तो उनको मेरी बात पर यकीन करना चाहिए। रमाकांत ने बीच में ही कहा, अरे आप दोस्तों के बीच में ही हो। अपना सुनील जर्नलिस्ट है ना, इसलिए इसको जरा बाल की खाल निकालने की आदत है। आप इसकी बात का बुरा मत मानो। सहगल ने कोई जवाब नहीं दिया। सुनील ने कहा, आपकी जो अंगूठी है वो हीरे वाली चोरी हुई है और हीरा पहनने का दिन है शुक्रवार। अब मान लीजिए कि जिस कत्ल का आपको अंदेशा है, अगर वो इतवार को होता है, जो कि मानक पहनने का दिन है, तो उस रोज़ अगर किसी ने मौका वारदात पर आपकी हीरे की अंगूठी प्लांट कर भी दी तो उससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। देखिए मिस्टर सुनील, जैसा कि मैंने कहा और जैसा अभी आपने खुद देखा, खूबी अंगूठी में है, उसके नग में नहीं है। कोई मेरी हीरे की अंगूठी में से हीरा निकालकर उसमें मानक जड़ देगा और अंगूठी को फिर मौका वारदात पर प्लांट करेगा। इस तरह से होगा ये काम। तो इसका मतलब तो ये हुआ मिस्टर सहगल कि जिस किसी को भी आपको फंसाने की मंशा है, वो आपकी स्पेशल अंगूठियों से, उनको पहनने के साइकिल से और आपके इस पूरे अनुष्ठान से अच्छी तरह से वाकिफ है। हाँ, वो तो जाहिर है। ऐसा कोई आदमी है आपकी नज़र में? जी हाँ। क्या इस अनुष्ठान के बारे में बहुत सारे लोग जानते हैं?
जी हाँ। और अब आप मुझसे क्या चाहते हैं कि मैं क्या करूँ? जी, मैं ये चाहता हूँ कि बस कोई जहमत मेरे गले ना पड़े। ये चोरी हुई अंगूठी आने वाले दिनों में मेरे लिए जान का बवाल ना बन जाए। सुनील ने सिगरेट का एक लंबा कश लगाया और फिर कुछ देर सोचने के बाद बोला, ये डिब्बा आप हर वक्त अपने पास ही रखते हैं? जी नहीं, कभी रखता हूँ, कभी नहीं रखता। जब नहीं रखता तो इसमें से वो वाली अंगूठी निकालकर अपनी जेब में रख लेता हूँ जिसकी अगले दिन बारी होती है। अंगूठी बदलने का कोई फिक्स टाइम है? जी हाँ, आधी रात के तुरंत बाद का, जब तारीख बदलती है, यानी दिन बदलता है। तो इसलिए आप अगली अंगूठी अपने पास रख लेते हैं ताकि आधी रात को अगर कभी घर से बाहर हों तो आप अंगूठी को बदल सकें। जी हाँ। और अगर आधी रात के समय आपको घर पर ही रहना हो तो फिर आप ऐसा नहीं करते। फिर ऐसा करने की क्या ज़रूरत है? जब आप घर में होते हैं तो ये अंदेशा नहीं होता कि आप सो जाएंगे और अंगूठी बदलने के वक्त के गुजर जाने की आपको खबर ही नहीं लगेगी? हाँ, ये अंदेशा तो होता है, इसीलिए रात बारह बजे से पहले मैं सोता ही नहीं। वैसे भी मुझे देर से ही सोने की आदत है, इसलिए कोई परेशानी नहीं है। जब आप घर पर होते हैं तो इस डिब्बे को कहाँ रखते हैं? बेडरूम में, बेड की एक साइड टेबल पर। अच्छा, एक बात बताइए मिस्टर सहगल, ये जो अंगूठी है हीरे वाली, ये देखने में नकली तो नहीं लगती? देखने में नहीं लगती सर, लेकिन दो बातें इसकी पोल खोलती हैं। एक तो इसका हीरा बहुत ही घटिया क्वालिटी का है और दूसरे अंगूठी में वो सेल्फ एडजस्टमेंट वाला गुण नहीं है। इसमें जो ये दोनों फ़र्क हैं, ये सिर्फ आपको ही समझ में आए, आम आदमी को तो ये शायद समझ में नहीं आते। सुनील ने सवाल किया। जी नहीं, और इसीलिए मैं यकीन से कह सकता हूँ कि ये अंगूठी मेरी नहीं है। अच्छा, ये आपको मिली कहाँ थी? इसी डब्बे में ही थी। डिब्बे के उस पांचवें खाने में ही थी जिसमें असली अंगूठी होनी चाहिए थी। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि चोर की आपके बेडरूम तक पहुंच थी, क्योंकि अगर डिब्बा आपके साथ होता, आपकी जेब में होता, तो उसे जेब से निकालना और फिर अंगूठी बदल कर उसे वापस आपकी जेब में रख देना तो मुमकिन नहीं हो सकता था। क्या आपकी नज़र में ऐसा कोई आदमी है जो ऐसी हरकत को अंजाम दे सकता है? जी नहीं। ठीक है, ये बताइए कि जिस कत्ल के केस में आपको खुद को फंसाए जाने का अंदेशा है, वो हो चुका है या अभी होना है? ये तो मुझे नहीं पता। लेकिन ये सारा कुछ आपका वहम भी तो हो सकता है मिस्टर सहगल। अजी होने को तो क्या नहीं हो सकता, लेकिन वहम कत्ल के बारे में हो सकता है, चोरी के बारे में तो नहीं हो सकता ना। ये बात तो हमें पता ही है कि मेरी अंगूठी चोरी हुई है और उसकी जगह नकली अंगूठी रखी गई है। ये भी हकीकत है कि चोरी प्रॉफिट के लिए नहीं की गई, वरना सारी अंगूठियां, ये पूरा डब्बा ही गायब हो गया होता। सिर्फ एक अंगूठी चुराया जाना और उसकी जगह नकली अंगूठी का रखा जाना, इसका तो सिर्फ एक यही मतलब हो सकता है कि वो मुझे नुकसान पहुंचाने के इरादे से चुराई गई है। अच्छा ठीक है, आपको इस हेराफेरी की खबर कब हुई?
आज सुबह। अब शुक्रवार को हीरे की अंगूठी की बारी है तो फिर आप क्या करेंगे? शुक्रवार से पहले नई अंगूठी बनवाऊंगा। इतनी जल्दी बन जाएगी अंगूठी? जी हाँ, बन जाएगी। दो दिन का काम है और बीच में अभी पूरे दो दिन बाकी हैं। और खर्चा क्या आएगा उसका? जी, पच्चीस हज़ार। और ये जो नकली अंगूठी है, इसकी क्या कीमत होगी? इसमें तो बस सोने की ही कीमत है, हीरा तो नकली है। पाँच छः हज़ार की होगी। ऐसी अंगूठी बनवाने में भी दो दिन लगेंगे? जी नहीं, ऐसी तो दो घंटे में बन जाएगी। हो सकता है बनी बनाई भी मिल जाए। क्या आप ऐसी नकली तीन चार अंगूठियां वेस्ट करना अफोर्ड कर सकते हैं? क्या मतलब? आप पच्चीस हज़ार रुपये मेज़ पर रखिए, मैं आपको आपके इस अंदेशे से निजात पाने की तरकीब बताता हूँ। वो तो ठीक है मिस्टर सुनील, लेकिन आप पहले मेरी एक बात को ध्यान से समझ लीजिए। मैं ये नहीं चाहता कि अंगूठी की वजह से पुलिस मुझ तक पहुँचे और मैं अपने आप को बेगुनाह साबित करने में कामयाब हो जाऊँ। असल में मैं ये चाहता हूँ कि पुलिस मुझ तक पहुँचे ही नहीं, पुलिस का ध्यान मेरी तरफ जाए ही नहीं, यानी पुलिस उसकी खासियत की वजह से उस अंगूठी को पहचान ही ना पाए। मुझे पूरी उम्मीद है मिस्टर सहगल कि जो आप चाहते हैं वही होगा। सहगल ने खामोशी से टेबल पर हजार हजार के पच्चीस नोट रख दिए। रमाकांत की आंखों में चमक आ गई, वो खास चमक जो नकदऊ के नज़ारे से ही पैदा होती थी। अब नकली अंगूठी भी रखिए, सुनील ने कहा। सहगल ने वो भी रख दी। फिर सुनील ने उसे समझाया, अब मान लीजिए पुलिस किसी मौकाए वारदात से पहले आपकी चोरी हुई जेन्युइन अंगूठी बरामद करती है तो वो लोग क्या करेंगे? जैसा कि आपने कहा, वो उसी तरीके से अंगूठी की शिनाख्त करेंगे। लेकिन अगर पुलिस पहले कोई दूसरी अंगूठी बरामद करती है तो वो उसकी शिनाख्त की कोशिश करेंगे और जाहिर है कि उसकी कोई शिनाख्त होगी ही नहीं और ना पुलिस के हाथ कुछ लगेगा। अगर वो कोई और अंगूठी और पहले बरामद करते हैं तो उसकी भी कोई शिनाख्त नहीं होगी। तो ऐसे में आपकी असली वाली अंगूठी का बरामदी में नंबर होगा तीसरा, और वो आराम से ये सोच लेंगे कि जैसी डेड लीड पहली दो अंगूठियां थीं वैसी ही ये तीसरी वाली अंगूठी भी होगी। आपकी अंगूठी में जो खासियत है वो सिर्फ आपको पता है, पुलिस को नहीं पता। उनको पहली एक आम मामूली अंगूठी मिलेगी तो उनकी जांच पड़ताल से वो आम और मामूली ही साबित होगी। वैसा ही दूसरी अंगूठी के मामले में भी होगा। और फिर जब तीसरी आपके वाली शक्ल सूरत में पहली दोनों अंगूठियों जैसी ही तीसरी अंगूठी मिलेगी तो वो बड़ी ही सहजता से ये नतीजा निकाल लेंगे कि वो भी पहली दो अंगूठियों जैसी ही थी। समझे मेरी बात? समझा तो सही, लेकिन मेरे वाली अंगूठी बरामद होने से पहले वैसी दो अंगूठियां और कहाँ से आएंगी और कैसे मिलेंगी पुलिस को? सिर्फ दो नहीं मिस्टर सहगल, तीन भी हो सकती हैं, चार भी हो सकती हैं। लेकिन वो बरामद कैसे होंगी?
सुनील ने मेज़ पर पड़े नोटों की तरफ इशारा करते हुए कहा, सामने रखा तो है ये, अब क्या बिल्कुल ही खाका खींच कर समझाऊं? लेकिन मुझे सचमुच कुछ नहीं समझ में आया। अब रमाकांत बीच में कूदा, अरे मालको हुन छड्डो पिछा, अपना छोकरा है ना, ये सब संभाल लेगा। ठीक है, अगर आप कहते हैं तो मान लेता हूँ। सुनील ने अचानक उससे सवाल किया, वैसे बाय द वे सर, आप काम क्या करते हैं? मेरा मोटर पार्ट्स का बिजनेस है विवेक नगर में, नीचे शोरूम है, ऊपर रहता हूँ। तारकपुर में एक छोटी सी फैक्ट्री है। शुरू से ही इसी धंधे में हूँ। पहले पार्टनरशिप थी, पार्टनर ने ही सूरत में ब्रांच खोली थी, तो फिर मुझे वहाँ धकेल दिया। अब ये बिजनेस मैं अकेले अपने दम पर चलाता हूँ। और शादी वादी? अरे कहाँ शादी, कोई ढंग की लड़की करती ही नहीं। मुंह पर ये मस्सा जो खड़ा है। अच्छा अब समझा, तो जो अनुष्ठान आप कर रहे हैं उसके दो कारण हैं। मस्सा झड़ जाएगा तो आपकी मनपसंद शादी भी हो जाएगी। हाँ वो भी एक कारण है। खैर अब चलता हूँ। बस मेरी एक आखिरी प्रार्थना है, ये अंगूठी वाली बात राज ही रहे। मेरी अंगूठी के साथ कोई हेरा फेरी हुई है, अगर ये बात खुली तो भी मेरे लिए कोई परेशानी पैदा हो सकती है। आप चिंता मत कीजिए, आपकी बात यहाँ से बाहर नहीं जाएगी। जी थैंक यू. और सहगल फिर वहाँ से रुखसत हो गया। उसके जाने के बाद सुनील ने रमाकांत से सवाल किया, अच्छा एक बात तो बताओ, ये तुम्हारी रिसेप्शनिस्ट को क्या हुआ है? क्या हुआ है? कुछ भी तो नहीं? रमाकांत ने कहा। नहीं कुछ तो हुआ है। जब मैं आया तो ऐसा लगा कि वो रो रही थी, अपने आंसू छुपा रही थी, जबकि वो तो हमेशा हंसने मुस्कुराने वाली लड़की है। ज़रूर कोई प्रॉब्लम है उसके साथ। रमाकांत जोर से बोला, ले कमली माइयावी, कोई प्रॉब्लम थी तो मैनू बोलती। पर हाँ कुछ बोला तो था उसने, क्या बोला था? हाँ शायद उसके छोटे भाई के साथ कोई पंगा था। मैंने उसे बोला था कि अपने भाई को यहाँ बुलाए। तौबा, मैं तो भूल ही गया। क्या पता उसने अपने भाई को बुला भी रखा हो। वो तो ये संजीव सहगल अचानक आ गया, इसलिए उसकी तरफ से तवज्जो हट गई। अब मैं सब दुरुस्त कर द्यांगा। फिर उसने फ़ोन उठाया और बजर बजाकर लड़की को अंदर आने को कहा। एक मिनट के बाद रिसेप्शनिस्ट सोनल सिक्का के साथ एक नवयुवक ने अंदर कदम रखे। सुनील ने नोट किया कि सोनल की सूरत तब भी मातमी थी और युवक के चेहरे पर ऐसे भाव थे जैसे वो अपनी मर्जी से वहां ना आया हो, बल्कि उसे वहां आने के लिए मजबूर किया गया हो। आओ बैठो, रमाकांत ने कहा। दोनों दो कुर्सियों पर अगल बगल बैठ गए। सोनल ने बताया, ये मेरा छोटा भाई है विशाल, और विशाल ये हैं मेरे बॉस और एम्प्लॉयर मिस्टर मल्होत्रा, और ये बॉस के फ्रेंड सुनील चक्रवर्ती हैं। तभी अचानक दरवाज़ा खुला और चौखट पर संजीव सहगल नजर आया। रमाकांत ने नाराजगी के भाव से उसकी तरफ देखा। अरे वो मेरी कार की चाबी यहाँ रह गई थी, वही लेने आया हूँ, सहगल ने कहा।
फिर उसकी नज़र विशाल पर पड़ी तो वो हैरानी से बोला, अरे विशाल, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? रमाकांत ने बीच में ही टोका, आप बाहर चलो मालको, चाबी आती है पीछे। लेकिन मैं बोलिया ना, चाबी आंदी है पीछे। सहगल दरवाजे से गायब हो गया और दरवाज़ा अपने आप बंद हो गया। मत्थे मार माइया में दे, पीछे से रमाकांत ने कहा। सुनील ने मेज पर पड़ी कार की चाबी उठाई और उसे बाहर जाकर सहगल को देते हुए बोला, कम से कम दरवाज़ा नॉक तो करना चाहिए। दरअसल मुझे पता नहीं था कि मेरे पार्किंग तक जाकर लौटने में वे लोग वहाँ पहुँच गए थे। I am sorry, Sehgal ने कहा। आप विशाल सिक्का को जानते हैं? मामूली रूप से। और उसकी बहन को? वो उसकी बहन थी? जी हाँ, वो यहाँ रिसेप्शनिस्ट है। उसका नाम सोनल है। मिले ही होंगे आप उससे। वो तो सिर्फ रमाकांत के बारे में पूछने के लिए कि वो कहाँ था। मैंने लड़की की सूरत की तरफ ध्यान नहीं दिया था। रिसेप्शनिस्ट की तरफ वैसे भी कौन ध्यान देता है? आप बहन को नहीं जानते, लेकिन भाई से आपकी वाकफियत है? सुनील ने पूछा। हाँ है। आपको पता था कि वो यहाँ आने वाला है? जी नहीं तो। तो फिर उसे देखकर हैरान क्यों हो गए? आपके चेहरे का रंग उसे देखते ही उड़ गया था। नॉनसेंस, ऐसी कोई बात नहीं है, सहगल ने कहा। ज़रूर तुमको कोई वहम हुआ है। मैं चलता हूँ। इतना कहकर सहगल घूमा और लंबे लंबे कदम रखता बाहर को बढ़ गया। जब सुनील वापस घूमा तो कॉरिडोर के परले सिरे पर उसे जौहरी दिखाई दिया। सुनील ने उसे हाथ के इशारे से करीब बुलाया और जब तक वो वहाँ आया तब तक वो अंदर ऑफिस में जाकर मेज़ पर से अंगूठी और हजार के नोट उठा लाया। फिर उसने जौहरी से कहा, एक काम करना है जौहरी, रमाकांत खुद तुमको बोलता लेकिन वो बिजी है। ये अंगूठी पकड़ो और ये पकड़ो रोकड़ा। तुम्हें जौहरी बाजार जाना है और किसी बड़े जूलर से ठीक ऐसी ही चार अंगूठियां खरीदनी है। ये कितने रुपए हैं सर? जौहरी ने सवाल किया। पच्चीस हजार। हीरे की चार अंगूठियां पच्चीस हजार में कैसे आ जाएंगी भला? हीरा नकली है, जरकॉन है। ओह, तब ठीक है, जौहरी ने कहा, लेकिन इसमें सोना असली है और तुम्हें ये बता दूं कि अंगूठी में सोने का वज़न छः सात ग्राम से ज़्यादा नहीं जान पड़ता। फिर भी अगर प्रॉब्लम हो तो अंगूठियां चार की जगह तीन खरीद लेना, समझ गए? जी हाँ, लेकिन सबसे बड़ी शर्त ये है कि जो अंगूठी खरीदोगे वो बिल्कुल हूबहू इस नमूने जैसी ही होनी चाहिए। दुकानदार को बोलना कि तुम खुद डीलर हो, बाहर से आए हो, तब तुम्हारा काम बढ़िया होगा। लेकिन सर, आजकल ज्वेलरी खरीदने के लिए नाम पता लिखवाना पड़ता है, साइन भी करना पड़ता है। हाँ तो कोई बात नहीं, फर्जी नाम पता लिखवा देना। ऐसे नाम पते की कोई पड़ताल नहीं हो सकती। ग्राहक जो नाम पता कैश मीमो पर लिखता है उसे उसकी सच्चाई प्रमाणित करने के लिए नहीं कहा जाता। ये सिर्फ एक खाना पूरी है जो लाखों की परचेज पर भी बस रूटीन के तौर पर ही की जाती है। इस जानकारी का कभी कोई फॉलोअप नहीं होता। इसी कारण तुम्हारे सामने कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस इतनी सावधानी रखना कि किसी जानकार जूलर के पास मत जाना। जौहरी बाजार में मुझे तो कोई जानता ही नहीं है सर। तोलाराम जालान एंड सन्स को भूल रहे हो तुम। जी सॉरी सर, उनके अलावा मुझे कोई नहीं जानता। बढ़िया है, तो निकल लो। फिर सुनील वापस ऑफिस में दाखिल हुआ और अपनी कुर्सी पर बैठ गया। रमाकांत ने दोनों भाई बहनों से सवाल किया, हाँ तो अब बोलो, क्या बात है? सोनल ने थोड़ा बेचैनी से कहा, वो जो साहब अभी दरवाजे पर से गए वो कौन थे? तुम जानती नहीं हो उन्हें? जी नहीं। लेकिन वो तो तुमको जानते लग रहे थे। मुझे नहीं सर, विशाल को। तो फिर ये बात विशाल से पूछो, रमाकांत ने कहा। सोनल ने अपने भाई की तरफ देखा और विशाल ने बड़े ही शुष्क स्वर में कहा, तुम्हारा इन सब बातों से कोई मतलब नहीं है। सोनल ने आहत नज़रों से उसकी तरफ देखा, फिर बोली, मुझे पता तो होना चाहिए कि वो कौन थे। विशाल ने गुस्से से उसे घूरा और कोई जवाब नहीं दिया। इस बार सुनील ने कहा, देखो सोनल, मल्होत्रा साहब तुम्हारे एम्प्लॉयर हैं। तुम भाई बहनों के बीच में जो भी परेशानियां हैं, इनका काम उनको हल करना नहीं है। सिर्फ मेरे कहने पर इन्होंने तुमसे बात करना स्वीकार किया है, इसलिए मौके का फ़ायदा उठाओ और बोलो क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी। जी दरअसल प्रॉब्लम मेरी नहीं, विशाल की है। और वो क्या है विशाल ही बताएगा आपको। विशाल ने पहले से भी ज़्यादा उखड़े स्वर में कहा, तुम ही बता दो। अच्छा ठीक है, मैं ही बताती हूँ। आपने जवाहर सक्सेना का नाम तो सुना होगा सर, वो जो कोई फाइनेंस कंपनी चलाता है जिसका टीवी पर ऐड आता है। रमाकांत ने सवाल किया। जी हाँ सर, टीवी पर उसका सिर्फ कार फाइनेंस का ऐड आता है जिसमें उसका दावा होता है कि लोन के उसके रेट बैंकों से कम है। वैसे उसे किसी भी परचेज को फाइनेंस करने से परहेज नहीं है। किसी को भी किसी भी काम के लिए फाइनेंस करने से उसे कोई परहेज नहीं है। सुनील ने सवाल किया, कहीं तुम्हारा मतलब ये तो नहीं कि वो आदमी गलत, नाजायज़ और गैरकानूनी कामों को भी फाइनेंस करता है? जी हाँ, मेरा यही मतलब है। वो किसी टेररिस्ट को भी फाइनेंस कर सकता है, बैंक रॉबर को भी। लेकिन अगर उसकी जांच पड़ताल होगी तो यही साबित होगा कि मोटे तौर पर वो ऑटोमोबाइल फाइनेंसर है। कोई इस बात को साबित नहीं कर सकता कि ऑटो फाइनेंस के अलावा उसका कोई और काम भी है। विशाल उसी के यहाँ काम करता है।
और समस्या ये है कि इसने वहाँ पर अपने बॉस की कंपनी में गबन किया है। क्या? रमाकांत और सुनील दोनों एक साथ चौंक कर बोले, जी हाँ, इसने अपने एम्प्लॉयर यानी जवाहर सक्सेना के डेढ़ लाख रुपए सरका लिए हैं। तो मैं उनको कोई खाकर भागा थोड़ी जा रहा हूँ, लौटा दूँगा सारे, विशाल ने बड़े ही बदतमीजी भरे स्वर में कहा। सुनील ने सवाल किया, तुम्हारे एम्प्लॉयर को मालूम है? हाँ, अब मालूम है, पहले तो नहीं था। उसे कब पता चला? कल। रकम सरकाई कैसे थी तुमने, एक बार में या धीरे धीरे? धीरे धीरे, चार किश्तों में। और किया कैसे ये? विशाल ने अपनी बहन की तरफ देखा और जवाब उसने दिया, क्लाइंट्स की पेमेंट्स के रिकॉर्ड में हेराफेरी की इसने। उनके कर्जे के ओरिजिनल पेपर्स निकालकर उनकी जगह नकली पेपर्स रख दिए और ओरिजिनल पेपर्स के बदले में जो पेमेंट्स हुई वो अपने पास रख ली। हाय शाबाश, रमाकांत ने कहा। बोला ना, लौटा दूँगा। वधिया, लौटा दे, फिर प्रॉब्लम कित्थे माई वे? सोनल बेचैनी से बोली, अगर ये रकम लौटाएगा तो जवाहर सक्सेना रकम भी रख लेगा और इसे अंदर भी करवा देगा। वो ऐसा ही आदमी है। तो तुम चाहती क्या हो? सुनील ने सवाल किया। जी, मैं ये चाहती हूँ सर कि कोई बिचौलिया हो जो उससे बात कर ले और उसको कह दे कि रकम की भरपाई मैं करूँगी। पूरी रकम की? जी हाँ, करूँगी तो पूरी ही रकम की, लेकिन एक बार में नहीं कर पाऊँगी, इसलिए धीरे धीरे करके करूँगी किश्तों में। अभी मैं सिर्फ पिचहत्तर हज़ार रुपये अदा कर सकती हूँ, बाकी रकम ब्याज के साथ किश्तों में दे दूँगी। उसको यही बात समझाने के लिए और मनवाने के लिए एक बिचौलिए की ज़रूरत है। यहाँ तुम्हारी तनख्वाह कितनी है? जी, बारह हज़ार। भाई के अलावा परिवार में और कौन है? माँ है, लेकिन वो यहाँ नहीं रहती, इकबालपुर में रहती है। माँ का गुजारा कैसे चलता है? जी, मैं थोड़ा पैसा भेजती हूँ, चार हज़ार। ये तुम्हारा भाई ये कुछ नहीं भेजता माँ को? विशाल भुनभुनाते हुए बोला, मेरी तनख्वाह इससे कम है और फिर मर्द के खर्चे ज़्यादा होते हैं, यानी कुछ नहीं भेजता है ना? विशाल ने कोई जवाब नहीं दिया। कितनी तनख्वाह है तुम्हारी? आठ हज़ार। और कब से काम कर रहे हो जवाहर सक्सेना के यहाँ? छः महीने से। यानी कि तुम्हारी हर महीने की कमाई तैंतीस हज़ार रुपये महीना, बहन की कमाई से करीब तीन गुना ज़्यादा। विशाल तमक कर बोला, खाम खा कुछ भी, मैंने कहा ना मेरी तनख्वाह आठ हज़ार है। अरे मेरे जाने बाहर गुले गुलजार, डेढ़ लाख रुपए सरकाए भी तो, और साथ में छः महीने की तनख्वाह यानी कि अड़तालीस हज़ार रुपये, तो मतलब छः महीने की नौकरी की कुल जमा कमाई हुई एक लाख अट्ठानवे हज़ार रुपये। इसको बटा छः करो तो तुम्हारी महीने की कमाई होती है तैंतीस हज़ार रुपये। हुई कि नहीं? ये कोई हिसाब है? विशाल ने कहा। हिसाब नहीं है तो और क्या है बे?
जुग्राफिया है, हिस्ट्री है? विशाल ने कोई जवाब नहीं दिया। तुम्हारी बहन अपनी एक तिहाई तनख्वाह हर महीने माँ को भेजती है। इस लिहाज से तुमको भी माँ को ग्यारह हज़ार रुपये महीने भेजने चाहिए थे। तुम्हारा भी तो कोई फ़र्ज़ बनता है कि नहीं? मेरे फ़र्ज़ से आपको क्या लेना देना है? आप अपने काम से काम रखिए। विशाल ने निहायत ही बदतमीजी से उत्तर दिया। रमाकांत ने आँखें तरेरते हुए कहा अच्छा ये तो दस, इतने पैसे का किया क्या? उड़ा दिया। कैसे उड़ा दिया? बस उड़ा दिया। और आप लोगों को इस तरह से मेरे पीछे पड़ने का कोई हक नहीं है। सुनील ने सोनल से सवाल किया, इस कमबख्त की हरकतों का पता कैसे चला इसके मालिक को? वो सर, हुआ ये कि एक ऐसा क्लाइंट जिसके पेपर्स में इसने गड़बड़ की थी, सक्सेना को कहीं मिल गया। सक्सेना ने उससे कर्जे की वापसी के बारे में सवाल किया तो वो बोला कि वो तो कर्जा पूरे का पूरा ब्याज के साथ दो महीने पहले ही लौटा चुका था और अपना ओरिजिनल एग्रीमेंट भी वापस हासिल कर चुका था। सक्सेना ने ऑफ़िस लौटकर एग्रीमेंट्स की फ़ाइल टटोली तो उस क्लाइंट का एग्रीमेंट उसमें लगा पाया। जब एक फोर्जरी पकड़ी गई तो उसने सारे कागजात चेक करने शुरू कर दिए और इस तरह से इसकी सारी पोल खुल गई। ये बात इसने खुद मेरे सामने कबूल की है। ये कहता है कि इसने जो भी किया था, थोड़े अरसे के लिए किया था। बहुत जल्दी ही इसका इरादा जाली कागजातों को फाइलों में से निकाल लेने का था और उनकी रकमें सक्सेना को सौंप देने का, ये कह के कि उन कर्जों का भुगतान उसी समय हुआ था। सुनील ने गंभीरता से कहा, ये बात तो आगे किसी और ज़्यादा खतरनाक बात की तरफ़ इशारा कर रही है। मुझे लगता है जिस किसी को भी इसने वो रकम सौंपी है, वो कोई जुआरी है जो लॉटरी या घोड़ों पर या किसी भी ऐसे जुए पर पैसा लगाता है जिसमें आनन फानन में वारे न्यारे होते हैं। विशाल बड़बड़ाया, ये बस सिर्फ़ टाइम की बात थी। मैंने गबन नहीं किया था। एक तरह से थोड़े से टाइम के लिए पैसा उधार लिया था और मेरा हमेशा से यही इरादा था कि मैं वो सारा लौटा दूँगा। लेकिन बस उससे पहले ही ये थोड़ी सी गड़बड़ हो गई। ये तो शुक्र मनाओ मियाँ कि तुम्हारी बहन हर तरह से तुम्हारी मदद करने को तैयार है। अगर ये तुम्हारी करतूत की ज़िम्मेदारी ना उठाए तो पता भी है तुम्हारा क्या होगा। हाँ, मुझे सब पता है। मेरा एम्प्लॉयर मुझे गिरफ़्तार करा देगा। जेल भी भेज सकता है। नौकरी से तो वो कल ही जवाब दे ही चुका है। लेकिन मैं कोई नाकारा नहीं हूँ। मैं जल्दी ही नई नौकरी तलाश करूँगा और बहन की पाई पाई चुका दूँगा। अच्छा, कैसे करोगे इतना सब कुछ? तुम्हारी तनख्वाह से, जैसा कि तुमने कहा, तुम्हारा खुद का काम तो चलता नहीं है। मुझे जैसे भी करना पड़ेगा मैं करूँगा, विशाल ने कहा। अच्छा, वहाँ भी हाथ की सफ़ाई दिखाओगे? छोटी चोरी की कमी को पूरा करने के लिए बड़ी चोरी करोगे? मैंने कहा ना कि मैं चाहे जो भी करूँ, एक महीने के अंदर बहन की रकम लौटा दूँगा।
और एक महीने में रकम लौटाने की तुम्हारी औकात बनेगी कैसे? ऐसा कौन सा तरीका है तुम्हारे पास इतनी तेज़ी से पैसा कमाने का? है एक तरीका मेरे पास। अगर आप लोग सच में हमारी कोई मदद करना चाहते हैं तो बस इतना कर दीजिए कि सक्सेना को इस बात के लिए राज़ी कर लीजिए कि वो मेरे खिलाफ पुलिस में केस दर्ज ना कराए। और जैसा कि मेरी बहन ने कहा, उस तरीके से रकम की वापसी उससे कबूल करवा लीजिए। फिर मैं जानूं और मेरी बहन जाने। यानी तुम ये चाहते हो मियाँ कि तुम्हारी बहन ने आज तक जो मुश्किल से चार पैसे जोड़े हैं, वो उन सबसे हाथ धो ले और एक लंबे अरसे के लिए कर्ज के तले दबी रहे। आपको बात समझ में क्यों नहीं आती है मिस्टर सुनील? मैंने कहा ना कोई लंबा अरसा नहीं, एक महीने के अंदर सब काम हो जाएगा। विशाल की इस ढिठाई पर रमाकांत और सुनील दोनों ही बेहद हैरान थे। सुनील ने सोनल से कहा, मुझे तुमसे पूरी हमदर्दी है। तुम्हारे जैसी जिम्मेदार और ममतामयी बहन ये लड़का बिल्कुल डिजर्व नहीं करता। इसकी बहन इसके लिए इतना कुछ करने को तैयार है, ये इसे अपनी खुशकिस्मती भी नहीं मानता। एहसान मानना तो दूर की बात गई। ऊपर से अकड़ दिखाता है और ये मानता है कि ये खुद बड़ा सूरमा है और एक महीने में सब कुछ ठीक कर देगा। मुझे तुमसे पूरी हमदर्दी है सोनल, और इसीलिए मैं तुम्हें एक राय देना चाहता हूँ। ये जो तुम्हारा भाई है ना, इसके जैसे लोगों को मैं अच्छी तरह से जानता हूँ। ये निहायत ही घटिया किस्म के आदमी होते हैं। ये कभी अपनी गलतियों से सबक नहीं लेते। मैं शर्त लगा के कह सकता हूँ कि ये इसकी पहली करतूत नहीं है। इमोशनल ब्लैकमेल करके ये तुम्हें पहले भी कई बार ऐसे ही अपना शिकार बना चुका होगा। और अगर तुम इसी तरह से हर बार इसकी करतूतों पर पर्दा डालती रहीं तो एक दिन ये तुमको भी साथ में ले डूबेगा। ये लड़का हर दिन तुम्हारे लिए कोई ना कोई प्रॉब्लम तैयार ही रखेगा, क्योंकि इमोशनल ब्लैकमेल करना इसकी आदत हो चुकी है। पहले भी जब कभी तुमने इसकी मदद की होगी तो इसने उसके बाद सॉरी बोला होगा, कान पकड़कर दिखाए होंगे, टसुए भी बहाए हों तो कोई बड़ी बात नहीं, और बड़ी बड़ी बातें हवा में छोड़ी होंगी कि ये करके दिखाएगा, वो करके दिखाएगा, कल ही नौकरी की तलाश में निकल पड़ेगा और बहुत तरक्की करेगा, फलाना ढिमका। लेकिन असल में ऐसे लोग किसी लायक होते नहीं। ये मेहनत की जगह मिरेकल में यकीन रखते हैं, हमेशा शॉर्टकट की तलाश में रहते हैं। मेहनत, ईमानदारी, असूलों जैसे शब्दों से इनका दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं होता। बार बार गलतियां करते हैं और फिर हर बार ऐसे ही परिवार वालों का सहारा लेते हैं। ऐसे लोगों का बस एक ही इलाज है कि इनको इनके हाल पर छोड़ दिया जाए और अपनी सलीब खुद ढोने के लिए मजबूर किया जाए। इनसे वो बैसाखी छीन ली जाए जिसका नाम माँ है, बहन है, बाप है, बड़ा भाई है।
और इसीलिए मैं तुमसे यही कहूँगा सोनल कि इसके सिर से ममता का वो हाथ खींच लो जिसकी इसे आदत पड़ गई है। अपने लाडले छोटे भाई की जगह इसे मर्द बनने दो और अपने पैरों पर खड़ा होने दो। आपकी बात एकदम ठीक है सर, लेकिन पैसा तो लौटाना ही होगा ना। जब इसने खुद कबूल किया है कि इसने रुपए उड़ाए हैं तो मुझे तो वो रकम लौटानी ही होगी। मैं आखिर अपने सगे भाई को जेल जाते हुए नहीं देख सकती। सुनील ने एक गहरी सांस ली और विशाल से बोला, बड़े खुशकिस्मत हो तुम जो तुम्हें ऐसी बहन मिली है। अब अगर ज़रा भी शर्म लिहाज बाकी हो तो रात को सोने से पहले भगवान का शुक्रिया अदा करना कि उसने तुम्हें ऐसी बहन दी है। और ये संकल्प करना कि आगे से बहन के आंचल में छुपकर मिमियाने की जगह मर्द बनकर दिखाओगे। बोलो, है मंजूर? जी हाँ, विशाल ने हाँ में सिर हिलाया। ठीक है, तब तो फिर कुछ करना ही होगा, सोनल ने चिंता भरे स्वर में कहा। लेकिन क्या जवाहर सक्सेना मेरी पेशकश कबूल करेगा? वो इस बात के लिए मान जाएगा कि आधी रकम नगद और बाकी आधी किश्तों में ले? इससे पहले कि सुनील कुछ कहता, विशाल बीच में बोला, ज़रूर मानेगा, तुम उसकी फ़िक्र मत करो, उसे ये पेशकश कबूल करनी ही होगी, क्योंकि उसे ये पेशकश कबूल करने के लिए मजबूर किया जा सकता है। सुनील ने हैरानी से पूछा, मजबूर किया जा सकता है? और कौन करेगा उसे मजबूर? है कोई जो उसके अपने ही घर में मौजूद है और जिसे मेरा लिहाज है। उसके घर में तुमने किससे ऐसी यारी लगाई हुई है भाई? कहा ना कोई है। आप सिर्फ इतना काम कर दीजिए कि सोनल जो कहती है उसे सक्सेना तक पहुंचा दीजिए। वो हाँ बोले तो बढ़िया, इनकार करे या आनाकानी करे तो मुझे खबर कर दीजिए। फिर उसके बाद एक घंटे में वो खुद फ़ोन करके आपको कहेगा कि उसे सोनल का ऑफ़र कबूल है। सुनील कई देर तक अपलक विशाल को घूरता रहा। फिर बोला, जवाहर सक्सेना की उम्र कितनी होगी? पक्का तो पता नहीं, लेकिन शायद पचास के आसपास का होगा। क्या शादीशुदा है? जी हाँ। बाल बच्चे? एक लड़का है बस, वो कॉलेज में है, दिल्ली में। लड़की? लड़की कोई नहीं है। ओह, समझा। तब तो मेरे लगते जिगर, तेरी उसकी बीवी से आशनाई है। ये क्या कह रहे हैं आप मिस्टर सुनील? वही जो तेरे कानों को सुनाई दे रहा है। उसकी बीवी खूबसूरत है, उम्र में उससे छोटी है। कहीं ये उसकी दूसरी शादी तो नहीं है? अरे ये सब क्या कह रहे हैं आप? विशाल ने हैरानी से कहा। तो फिर और कौन होगा उसके घर में ही मौजूद जो उसके ऊपर इतना दबाव डाल सकता है, वो भी तेरी खातिर? अरे नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं। अच्छा उसका पता बोल।
जी, वो भैरव रोड पर रहता है। वहाँ चौदह नंबर में उसका ऑफिस कम रेजिडेंस है। ये दरअसल एक दूसरे से जुड़ी हुई दो कोठियाँ हैं। उसमें दाईं तरफ उसका ऑफिस है और बाईं तरफ वाली कोठी रेजिडेंस है। दोनों के बीच में कोई रास्ता नहीं है? रास्ता तो है, लेकिन उसे इस्तेमाल में नहीं लाया जाता। घर वालों का आना जाना भी फ्रंट से ही होता है। इस वक्त कहाँ होगा जवाहर? जी, ऑफिस में ही होगा। ठीक है, फ़ोन करो और मेरे से बात कराओ। विशाल ने मेज़ पर पड़े फ़ोन से कॉल किया और फिर रिसीवर वापस क्रेडल पर रखकर बोला, वो ऑफिस में नहीं है, घर पर भी नहीं है, झेरी गया है, शाम को वापस लौटेगा। एक कागज़ पर नाम पता और फ़ोन नंबर लिखकर मुझे दे दो। मैं शाम को उससे मिलने की कोशिश करूँगा और जो नतीजा सामने आएगा उसकी खबर तुम्हारी बहन को दूंगा। और इस बीच उसका फ़ोन तुम भी ट्राई करना, अगर बात हो जाए तो उसे मेरे बारे में बता देना और फिर मुझे खबर कर देना। इतना कहकर सुनील ने मेज़ पर से एक कागज़ उठाकर उसमें से एक टुकड़ा फाड़ा, उस पर अपने घर का नंबर घसीट कर लिखा और सोनल की तरफ घूमकर बोला, तुम्हें मेरे ऑफिस का नंबर तो पता ही है, ये घर का नंबर भी रख लो, काम आएगा। और फिर उसके बाद दोनों भाई बहन वहाँ से चले गए। और फिर उसी दिन शाम को जब सुनील जवाहर सक्सेना के घर पहुँचता है तो वहाँ पर एक के बाद एक होने वाली अजीबोगरीब घटनाओं से उसका दिमाग चकराने लगता है। ये घटनाएं इतनी अजीब हैं और इतनी तेज़ी से घटती हैं कि उसके जैसा तेज़ दिमाग का बंदा भी समझ नहीं पाता कि वो करे तो क्या करे। अब ये घटनाएं क्या हैं और इनके बाद क्या होगा, ये सब जानने के लिए सुनिए सुरेंद्र मोहन पाठक के उपन्यास नकाब का दूसरा भाग।